Hello friend, triple A में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Mexican petunia के विषय में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक भी करें। Mexican petunia एक हीट टॉलरेंट प्लांट है जिसमें फ्लावरिंग तीन रंगों में होती है, white, pink और.Purple. इसके फ्लावर देखने में petunia की तरह ही होते हैं, लेकिन लीव्स थोड़े अलग होते हैं। petunia में फ्लावरिंग विंटर सीजन में होती है, लेकिन Mexican petunia में फ्लावरिंग अप्रैल से लेकर के अक्टूबर तक कंटिन्यू होते रहती है और फ्लावरिंग हर दिन होती है। इस प्लांट की केयर करना और ग्रो करना दोनों ही बहुत इजी होता है। इसे हम स्टेम कटिंग से या फिर सीड से प्रोपोगेट कर सकते हैं। जब हम स्टेम कटिंग से ग्रो करते हैं तो सात आठ दिन के अंदर ही स्टेम पर नए नए फुटाव आ जाते हैं और कुछ ही दिनों में प्लांट फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाता है। सीड्स काफ़ी छोटे होते हैं जिसे कलेक्ट करके हम ग्रो कर सकते हैं। कभी-कभी इसके सीड मैच्योर होकर के नीचे गिर जाते हैं और बहुत सारे छोटे-छोटे प्लांट आप मदर प्लांट के पास देखेंगे निकल जाते हैं। इसे हम किसी भी तरह के सॉइल में ग्रो कर सकते हैं जो वेल ड्रेन्ड हो। प्लांट को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अच्छी फ्लावरिंग के लिए महीने में एक बार फर्टिलाइज़र अगर हम दे देते हैं तो अच्छा रहता है। आप वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट दे सकते हैं। सॉइल को मॉइस्ट रखें और ओवर वाटरिंग से बचें। कभी-कभी प्लांट की लंबाई बहुत ज़्यादा हो जाती है, तब हम उसे प्रूनिंग करके प्लांट को छोटे आकार में रख सकते हैं। Mexican petunia समर सीजन में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। अच्छी फ्लावरिंग के लिए पाँच छः घंटे की धूप मिल। इन्हीं सब बातों का ध्यान रख करके हम Mexican petunia से बहुत अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.